नमस्कार आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी मैं हूँ आपके साथ कांची बंसल मुंबई पुलिस का बर्खास पुलिस अधिकारी सचिनवाजे एक एक कर सच्चाई उगल रहा है जैसे जैसे जांच आयोक का शिकन जाकत रहा है वो दिस्पोटक खुलासे कर रहा है एक बार फिर सचिनवाजे ने पूछताच में वो सच सबके सामने ला दिये हैं जिसका शायद हर किसी को इंतजार था वहीं परमवीर और माराश्य सरकार पर सचिन ने आयोक को बड़ी जानकारी दी है वो सच क्या है सचिन ने क्या कुछ कहा इस रिपोर्ट में देखिए सौ करोड वसूली मामले में जान चल रही है हर रोज नए-नए खुलासे और सच सामने आ रहे हैं वहीं अब इस मामले में एक ऐसा खुलासा और सच सामने आया है जिससे पूरे महाराश्टर में भूचाल मच गया है उद्धव सरकार बूई तरह फस्ती नजर आ रही है वहीं मुंबई पुलिस कमिशनर परंबीर सिंग पर लगे आरोपे की सच्चाई से भी परदा उठता नजर आ रहा है मुंबई वसूली मामले में न्यायमूर्ती केईू चान्दिवाल आयोग जाच कर रहा है जिसके सामने मुंबई पुलिस का बरखास्त पुलिस अधिकारी सचीन वाजे को पेश किया गया आयोग ने वसूली के मामले में सचीन वाजे से पूछताच की जिसमें उसने जाच आयोग के सामने कबूल किया कि पुलिस कमिशनर परंबीर सिंग ने अवैद रूप से रूपए की उगाही की गतिविधी में शामिल होने से मना किया था सलाह दी थी कि अवैद उगाही जैसे काम से दूर रहो सचीन वाजे का ये कबूल नामा बहुत बड़ी साजीश की ओर इशारा कर रहा है इस मामले में फसे महराश्टर के पुर्व गृहमंत्री अनिल देशमुख की वकील अनिता कैस्टलीनो ने वाजे से इस केस के सिल्सिले में पूछताच की वकील ने बाजे से पूछा कि क्या ततकालिन मुंबई पुलिस कमिश्णर परंबीर स्टिंग ने किसी दवाव में आकर किसी की ओर से अवैद रूप से धन की उगाही करने को कहा था इस पर वाजे ने जवाब दिया कि नहीं परंबीर ने ऐसा करने के लिए नहीं कहा था बलकि उन्होंने ऐसे मामलों से दूर रहने की सलाह दी थी तब वकील ने पूछा कि क्या उन्होंने परमबीर की सलाह मानी थी या नहीं इस पर वाजे ने कहा कि मैं पहले ही फंस चुका था वाजे ने खुद को ऐसा इमानदार अधिकारी बताया साथ ही कहा कि कुछ दुरभाग्यपूर्ण परिस्थितियों में दबाव डाल कर उनसे कानून के विरुद काम कराया गया अब आपको शायद ये पूरा माजरा समझ में आ गया होगा बरखास पुलीस अधिकारी सचीन वाजे ने परमबीर को तो क्लीन चीट दे दी लेकिन उसने कहा कि उस पर दबाव बना कर कुछ गलत काम कराया गया जो कानूनन अववैद था अब सवाल ये है कि आखिर वो गलत काम कराने वाला जब परमबीर नहीं है तो कौन है इशारा साफ है समझ सकते हैं तो समझ जाईए वहीं इस मामले में मुंबई का पुरो पुलिस कमिशनर परमबीर सिंग जाँच आयोग के सामने सो मुआर को पेश होगा इस बीच नियामूर्ति चांडिवाल आयोग के सामने एक और याचिका पहुँची है खुद को सामाजिक कारेकरता बताने वाले एक व्यक्ती ने आचिका दी है कि विल्डरों, व्योवसाईयों और आम लोगों को घलत मामलों में फसाया गया उन्हें राहत दी जाए आयोग ने इस याचिका को रिकॉर्ड में दर्ज कर लिया बरकास पुलिस अधिकारी सचिन वाजे के कबूल नामे से परंबीर को राहत मिलती नज़र आ रही है लेकिन इसे के साथ कई और लोगों पर गाज गिर सकती है जिन्होंने वाजे पर दबाव डाल कर अवैद वसूल समेथ कई गैर कानूनी काम कराए है अभी के लिए बस इतना ही देख रहिए कैपिटल टीवी चेहिंद